हेलो गाइस, आज आपको 24 किलोवाट का I two P M S है लाइनेज पावर का, उसका कुछ प्रॉब्लम है, आपके साथ डिस्कस करूँगा। पूरा एंड तक मेरा वीडियो देखिए। पहले सबसे पहले हम आप दिखाएंगे मेंस है, फिर फिर भी आपका कॉन्टैक्टर होल्ड नहीं हो रहा, उसके लिए आपको क्या क्या चेक करना है। पहले फर्स्ट टाइम आपको देखना है आपका पीएमएस कंट्रोलर में आपका वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उसके फर्स्ट चेक करना है। चेक करने के लिए पहले आपका कंट्रोलर डिस्प्ले में आ जाएगा, उसके बाद मेनू बटन जो है उसको दबाना है। मेनू बटन दबा के आपको पहले ऊपर में देखिए स्टेटस, स्टेटस में जाना है। स्टेटस जाके I P M S related, उसके बाद आप मेंस में, मेंस में जाइए। मेंस के बाद फेज न्यूट्रल वोल्टेज आपको चेक करना है, यहाँ पर शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो वोल्टेज सही है तो आपका वोल्टेज सही रहेगा, और दूसरी भी प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पर वोल्टेज चेक कर लेना। चेक करने के बाद आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा है तो आपको अंदर में जाके एमसीसीबी जो इनपुट होता है वहीं पर आपको एमसीसीबी में चेक करना है। उसके बाद कहाँ आ रहा है आपका एसपीडी कार्ड जो है, एसपीडी कार्ड भाया होके पीएमएस में जाता है, ठीक है। तो एसबीआर कार्ड आपका मेंस पावर रहेगा कि एसबीआर कार्ड फॉल्ट रहेगा तो आपका कॉन्ट्रैक्टर नहीं लेगा। इसके लिए आपको एसबीआर कार्ड चेक करना है, इनपुट आउटपुट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। और एसबीआर आप ख़राब हो गया, फॉल्टी हो गया, उसके लिए आप ऊपर नीचे शॉर्ट करने के शॉर्ट करके भी चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं रहता है, क्योंकि ये S P D high volt sans protector है, कार्ड आपका हाई वोल्ट होने से फॉल्टी हो जाता है, ठीक है। तो यहीं पर आप देख सकते हैं। और दूसरा है पीएमएस कार्ड आपका सही है नहीं, यहाँ पर तीन चारों एलईडी है, देखिए तीन फिक्स्ड रहेगा नीचे और एक ब्लिंकिंग करेगा, ठीक है। तो ये ब्लिंकिंग ऊपर में ठीक करेगा तो आपका पीएमएस सही है, आप देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आपको कॉन्टैक्टर देखना है, कॉन्टैक्टर सही है क्या नहीं है, आपका होल्ड हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, उसके बारे में आप देखना पड़ेगा, ठीक है। यही साधारणतः यही प्रॉब्लम होता है। दूसरा एक तो दूसरा प्रॉब्लम होता है आपका मेन से कॉन्टैक्टर लेके छोड़ रहा है, ठीक है। उसके बारे में आपको क्या चेक करना है, उसके बारे में आपको यहाँ पर डिस्प्ले में आके डाउन साइड एरो दबाना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए S B R one, S B R two बोल के जो ऑप्शन है, तो यहाँ पर एक एस बी आर है, तो एस बी आर वोल्टेज आपको शो करेगा। तो एस बी आर वोल्टेज नहीं शो करने के शो नहीं करेगा तो आपका कॉन्टैक्टर लेके छोड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको देखना है क्या, यहाँ पर तीनों एस बी आर ऑप्शन है, तो तीनों को आपको चेक करना है। जो वन टू थ्री बोल के एस बी आर है, तो पहले आपको मेनू में जाना पड़ेगा।
मेनू में जाके आपको कॉन्फ़िगरेशन में आना है, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन में आके आपका पीएमएस रिलेटेड पीएमएस रिलेटेड के बाद आपको नीचे आना है। नीचे देखिए S B R one, S B R two, S B R three तीनों ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर एक एस बी आर है, इसलिए आपको दो एस बी आर थ्री और S B R two disable करना है, ठीक है। एस बी आर देखिए यहाँ पर S B R three absent और डिसेबल, तो एस बी आर टू भी सेम आपको करना है, एबसेंट और डिसेबल। उसके बाद एस बी आर वन है, एस बी आर आपको फॉल्ट रहेगा तो आप बाईपास भी कर सकते हैं, एस बी आर डिसेबल कर सकते हैं, इसके कोई दिक्कत नहीं है। आपको दूसरा contactor S B R bypass करने से भी आपका रेक्टिफायर चलेगा, कॉन्टैक्टर भी होल्ड करेगा। और यहाँ पर हाई कटिंग, लो कटिंग, आपका मिनिमम हाई कट ऑफ सब कुछ यहीं पर आप सेटिंग कर सकते हैं। वोल्टेज कितना आउटपुट दे रहा है वो देख के आपको सेटिंग करना है, यहीं पर आपको सब कुछ आ, सेटिंग करने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। और, और एक प्रॉब्लम, दूसरा तीसरा प्रॉब्लम हो रहा होगा इस सिस्टम में, जो आपका लो डीसी, आपका लो डीसी और डीजी स्टार्ट के लिए एक दो चीज़ के लिए आपका डीजी स्टार्ट होता है, एक लो डीसी और दूसरा रूम टेम्परेचर हाई, ठीक है। तो आपका क्या होता है, कभी-कभी बीटीएस battery लो नहीं होता फिर भी डीजी आपका स्टार्ट दे रहे, दे देता है, ठीक है। उसके लिए आपको कुछ सेटिंग यहाँ पर करना है। उसके लिए देखिए क्या मैं दिखाता हूँ। आप पीएमएस रिलेटेड में मेनू कॉन्फ़िगरेशन पीएमएस रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद आपको जाना है क्या शेल्टर में, शेल्टर में आपको रूम टेम्परेचर सेटिंग करना है, ठीक है। अलार्म कितना है और आ, आपका रिस्टोर कितना है वो आपको सेटिंग करना है। अलार्म सेटिंग करेंगे तो रूम टेम्परेचर हाई नहीं देगा तो डीजी स्टार्ट नहीं होगा। जो भी आपका लो वोल्टेज सेटिंग करना करेंगे उसके हिसाब से आपको डीजी स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ये रूम टेम्परेचर पहले यहाँ पर सेटिंग कर लीजिए। और रूम पे रूम टेम्परेचर सेटिंग होने के बाद भी फिर भी डीजी स्टार्ट हो जाता तो और एक आपको वो सेटिंग करना है, वो क्या है, वो पीएमएस कॉन्फ़िगरेशन पीएमएस आके आपको पावर प्लान जो डीजी स्टार्ट होता है वहीं पर आना है पावर प्लान में, ठीक है। पीएमएस रिलेटेड पर पावर प्लान, पावर प्लान आके आप यहाँ पर देखिए battery हेल्दी बोल के जो ऑप्शन है ऊपर में, वो battery हेल्दी थोड़ा जो आपका डीजी आपका डीजी स्टार्ट होगा उसके हिसाब से forty forty eight point five आप स्टार्ट होगा, उसके लिए फोर्टी एट कर दीजिए, क्योंकि कम रहेगा तो बीटी हेल्दी वोल्टेज तो डीजी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। दूसरा वो भी नहीं होगा तो और भी एक ऑप्शन है, एटीसी मैक्सिमम साइड में हाई रूम टेम्परेचर आपका नहीं लेता है, आपका अलार्म नहीं लेता है डीजी भी स्टार्ट नहीं होता है, करता है। तो इसके लिए आप रूम टेम्परेचर सेंसर खोल दी, खोल सकते हैं। हंड्रेड परसेंट अलार्म पकड़ेगा क्योंकि डीजी स्टार्ट नहीं होगा। जो लो डीसी सेटिंग रहेगा उसके हिसाब से आपका डीजी स्टार्ट होगा। तो ये आप कर सकते हैं, ठीक है। ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाए, सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आपका क्या कॉन्टैक्टर कौन सा लगेगा, नीचे जो पोर्शन है C nine, C four, C two, ये तीनों फ़ेज़ कॉन्टैक्टर तीनों आपका पावर में लेगा, C nine, C four, C two, ठीक है, तीनों फ़ेज़ लेगा। उसके बाद सी थ्री आपका ऊपर में जो कॉन्टैक्टर है C C nine sorry C three, C three आपका होচ্ছে न्यूट्रल कॉन्टैक्टर, न्यूट्रल कॉन्टैक्टर लेगा। उसके बाद सी सिक्स और सी सेवन, ये दोनों आपका कॉन्टैक्टर फ़ेज़ कॉन्टैक्टर है, रेक्टिफायर के लिए आपका आउटपुट लेगा, ठीक है। एस बी आर बाईपास करके ये कॉन्टैक्टर होल्ड कर रहा है। तो आपका तीनों phase C nine, C four, C two phase हो गया। उसके बाद सी थ्री आपका न्यूट्रल हो गया और सी सिक्स और सी सेवन ये रेक्टिफायर को आपको हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका डीजी कॉन्टैक्टर, डीजी आपका डीजी कॉन्टैक्टर भी आप यहाँ पर डीजी कॉन्टैक्टर सेम है, आपको बोल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन जाके कॉन्फ़िगरेशन, उसके बाद आप रेक्टिफायर, रेक्टिफायर जाके कुछ सेटिंग है, रेक्टिफायर जाके आप ऊपर में देखिए रेफरेंसी प्रथम जो ऑप्शन है उसके डिसेबल और एनेबल क्या होता है, कुछ आपका डीजी रनिंग के battery आपको वीक रहेगा साइड battery, तो क्या होता है डीजी आपका वोल्टेज अप होके फिर लो हो जाता है। तो आपको कुछ रेक्टिफायर को सेटिंग करना है, ठीक है। तो रेक्टिफायर आपको मेनू कॉन्फ़िगरेशन IPMS रिलेटेड, उसके बाद पावर सॉरी पावर प्लान जाके रेक्टिफायर जाके प्रथम ऑप्शन होगा डिसेबल, उसके बाद आपका एनेबल रहेगा। तो ये दोनों आपको सेटिंग करना है, ठीक है। और डीजी कॉन्टैक्टर के लिए आप होल्ड करेगा सी टेन हो, C ten, C ten, C eleven, C eleven, C ten और सी सिक्स, ठीक है। और सी एट आपका न्यूट्रल कॉन्टैक्टर वो भी होल्ड कर गया, तो सी एट हो गया आपका न्यूट्रल कॉन्टैक्टर, सी टेन हो गया main DG contactor, C ten है, ठीक है। उसके बाद phase contactor C eleven, C six, ये दोनों कॉन्टैक्टर आपको लेंगे डीजी के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नीचे अलार्म के लिए देखिए, यहाँ पर अलार्म आपको यहीं पर सब कुछ मिलेगा। यहाँ पर देखिए एक तो मैं बोल देता हूँ, यहाँ पर सब कुछ है, ठीक है।
अब डीजी यहाँ पर देखिए मेंस फेल मेंस फेल क्या हुआ है लिखा हुआ है T B T B one बोल के T B one two three five बोल के यहाँ पर है, ठीक है। T B one two three बोल के है और T B one two three आपका नंबर दिया हुआ है। देखिए पाँच फाइव व सिक्स बोल के बारह, तो ऊपर और नीचे नीचे में आप कनेक्शन करके आप अलार्म यहीं पर ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए टी बी वन आपका हो फोर आर ट्वेल्व, फोर और ट्वेल्व आपका मेंस फेल यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ऐसे करके आप यहीं से टोटली यहाँ पर डीजी ऑन लोड, आपका mains fail, side on battery, सब कुछ यहीं पर आपको अलार्म मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख के आपको स्टिकर देख के आपको लगाना है, उसके बाद आपको यहीं से अलार्म मिल जाएगा, ठीक है। T B six, T B four, T B one, यहाँ पर टोटली आपको अलार्म मिल जाएगा। यहाँ पर यहाँ कनेक्शन को किया हुआ है, मैं भी यहाँ पर आउटपुट दिया हुआ हूँ। तो आपको यहीं पर सब कुछ यही ये भी एक तो पीपी रिले कार्ड है, यहीं से भी आप अलार्म ले सकते हैं और कॉन्टैक्टर, ठीक है। तो गाइस मेरा वीडियो लाइक अच्छा लगे तो एक तो लाइक कर देना ज़रूर।